Recording in progress.
तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात कर रहे हैं Array formula. Advanced Excel की क्लासेस में हम बात करेंगे Array formula के साथ। तो मयूरी जी हमारे सामने हैं और मयूरी जी के साथ हम ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं। मयूरी जी, आपकी क्लास स्टार्ट हो रही है जस्ट फ्यू सेकेंड्स में। बस टेबल निकाल। तो जो लोग यूट्यूब पे मेरी वीडियोज़ को देख रहे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप पहली बार मेरी वीडियोज़ को देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक एंड चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें। और आपको पूरी सीक्वेंस वीडियो चाहिए तो मेरा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक पे दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में आप मेरे साथ लाइव ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, जैसे कि अभी जो मयूरी जी मेरे साथ ज्वाइन कर रखे हैं, शाम के आठ बजे की क्लास है। आप भी इसी तरह से हमारी ऑनलाइन लाइव क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको मेरी website I P T India dot com पर जाके डेमो क्लास का फॉर्म भरना होगा। तो वेबसाइट के डिटेल्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ है। तो मयूर जी, हम बात कर रहे हैं Array formula का। जैसे कि हमने प्रीवियस क्लासेस में बताया कि एरे का यूज जो होता है तीन स्टेप के लिए होता है। पहला हमारा होता है डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा होता है कैलकुलेशन और तीसरा होता है कि हम किस तरीके से data स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए हम सीखते हैं one by one by one इन सारी चीज़ों के बारे में। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ पे क्वांटिटी और यहाँ पे एम आर पी है। तो जैसे यहाँ पे हमने नंबर्स दे देते हैं अपने, इस पे हो जाएगा।
हाँ हम
अब मान लीजिए कि मेरे पास क्वांटिटी और एम आर पी है, मुझे यहाँ पे इसका टोटल चाहिए। तो आप बोलेंगे ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं और फिर उनका टोटल निकाल लेंगे। बट जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक एक्स्ट्रा कॉलम यूज कर रहे हैं, मुझे एक्स्ट्रा कॉलम यूज नहीं करना है। इन सबों का टोटल ऑटोमेटिक मल्टीप्लाई होकर यहाँ पे आ जाए। हालांकि इसके लिए सब टोटल फॉर्मूला यूज करते हैं, बट इसको हम एरे के थ्रू भी कर सकते हैं कि एरे सम, तो जैसे यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय हमने अपना ए सेलेक्ट कर लिया, रिजल्ट आपके सामने आ गया। तो मल्टीपल कैलकुलेशन जो कई सारे अलग अलग सेल्स में कर रहे हैं, यहाँ ना जी पावर पॉइंट। तो यहाँ हम जो है बात करते हैं आपके सामने एक और एग्जांपल की। जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास कुछ data है और कुछ data में हमारे पास एरर है। अब छोटी सी प्रॉब्लम क्या होती है कि अगर आपके data में एरर है और यहाँ पे आप अगर सम का फॉर्मूला लगाते हैं तो एरर नहीं आएगा। मतलब कोई भी फॉर्मूला Excel की किसी भी तरह की फॉर्मूले के अंदर अगर एरर आ जाता है तो फॉर्मूला ट्रिगर नहीं करता है, तो एरर प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो क्या करें इसके लिए, तो इसके लिए हम यूज करते हैं अपना एक तो एग्रीगेट फॉर्मूला है, लेकिन एग्रीगेट फॉर्मूला लोअर वर्जन में नहीं है, तो यहाँ हम if error, if के साथ ही हम if error इस्तेमाल करते हैं, सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे जीरो कर देते हैं, तो रिजल्ट आपके सामने आया। अब ये फॉर्मूला वर्क कैसे कर रहा है, किस तरीके से फॉर्मूला काम कर रहा है, इसके लिए हम यहाँ एवलेट फॉर्मूला पे आते हैं। ये देखिए, if error ने क्या किया, एरर को जीरो में कन्वर्ट कर दिया, फिर से हमने सम कर दिया। तो इसका यूज हम लोग करते हैं यहाँ पे। तो कहने का मतलब कि एरे फॉर्मूला, कई सारे फॉर्मूले को न यूज करके हम एरे फॉर्मूला का इस्तेमाल करते हैं। अब कई केसेस में एरे के बगैर काम ही नहीं हो सकता, एरे ही हम यूज करना पड़ेगा। वो क्या है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। जैसे मेरे पास कुछ नेम ऑफ लिस्ट है, अब मुझे इसमें से आ, इसका लेंथ चाहिए। मान लीजिए मुझे इन सबको कंबाइन करके एक सेल में रखना है, तो पता करना चाहता हूँ कि इनके टोटल लेंथ क्या होंगे। तो उसके लिए हम सम फॉर्मूला के अंदर लेंथ का फॉर्मूला लगा देंगे। देखिए एरे इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि लेंथ फॉर्मूला किसी एक सेल को ही लेता है, लेकिन एरे में हम उसको पूरा का पूरा कॉलम दे सकते हैं। और यहाँ रिजल्ट आपके सामने फोर्टी आ गया। अब यहाँ थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, मुझे इसमें से हाईएस्ट नंबर ऑफ नेम चाहिए, मतलब सबसे बड़ा लेंथ का जो नेम है वो लुकअप करना है। कैसे करें? तो देखिए जब इस तरह की प्रॉब्लम हो तो हम क्या करते हैं, इसको मैनुअल पहले करते हैं। तो मैनुअल क्या करेंगे, हम यहाँ लेन का फॉर्मूला लगाएंगे, लेन के फॉर्मूले से नीचे ड्रैग करेंगे, then मैं यहाँ पे मैक्स का फॉर्मूला अप्लाई करूँगा, मैक्स, और इसमें से मैक्सिमम नंबर निकालूंगा, मैक्सिमम मैं निकालूंगा यहाँ पे। और फिर मैं यहाँ पे मैच का फॉर्मूला लगाऊंगा, मैच या एक्स लुकअप भी लगा सकते हैं, कोई भी फॉर्मूला लगा सकते हैं कि इसको, या एक्स लुकअप भी लगा देते हैं सबसे अच्छा। मैच इंडेक्स लगा सकते हैं, ऑफसेट मैच लगा सकते हैं। मैं यहाँ एक्स लुकअप लगा रहा हूँ कि इसमें लुकअप करो और इसकी वैल्यू दो। आ गया कविता। तो इसके लिए देखिए हमें कितना तामझाम करना पड़ा। मुझे जो है इसको एक सेल में करना है। कैसे? हम प्रोसीजर सेम अपनाएंगे लेकिन सिंगल सेल। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लगाऊंगा फॉर्मूला मैक्स का, मैक्स लेन, और हमने इसको दे दिया।
तो सिक्स आ गया। अब इसी को हम यहाँ वी लुकअप में, एक्स लुकअप है हमारा, हाँ नहीं, अब यहाँ पे मैक्स तो आ गया सिक्स, लेकिन एक्स लुकअप में हम इसका <laughs> यूज नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ हम एक्स लुकअप यूज करते हैं। एक्स लुकअप ढूंढना किसको है, सिक्स को। किस में ढूंढना है, तो मैंने यहाँ पे कर दिया लेन, लेन में हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। और रिजल्ट क्या, रिजल्ट क्या चाहिए, हमने बोला रिजल्ट इसमें से आई है। एंटर कीजिए, आ गया। लेकिन आपके पास अगर लेटेस्ट Excel हुआ तभी आप एक्स लुकअप फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेटेस्ट Excel नहीं हुआ तो मयूरी जी इसका आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो क्या करें उस केस में, तो उस केस में हम मैच का फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, मैच लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू में मैं बोला कि मैक्स और लेन का फॉर्मूला लगाया और हमने ले लिया कि भाई इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू सिक्स आया था वो सिक्स को लुकअप करें। फिर बोलता है किस में, तो हमने सिंपल लेन लिया, बोला कि इसमें लुकअप करना है और यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू। तो ये तीन दिया, मतलब कि तीन सीक्वेंस नंबर दिया, वन टू थ्री। अब यहाँ पे इंडेक्स फॉर्मूला लगाया जा सकता है और इंडेक्स की मदद से यहाँ तीसरा नंबर उठाया जा सकता है। तो मयूर जी समझ में आया आपको?
जी सर।
कोई डाउट इसमें?
लेकिन सर ये कुछ एक फॉर्मूला यहाँ हमारे Excel में अपडेट नहीं है।
हाँ, एक्स लुकअप नहीं होगा, मैं बताया ना आपको मैंने,
हम्म हम्म हम्म।
इसलिए तो मैं दूसरा तरीका बताया मैंने,
ठीक है सर।
ठीक है।
ठीक।
तो इस तरह की चीज़ें हम यूज कर सकते हैं, राइट।
जी सर।
अब इसमें एक चीज़ चलो, एक चीज़ हमने कर ली। अब यहाँ पे एक चीज़ और आती है कि जब हम यहाँ पे आ, अब डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर लें, जैसे मैंने यहाँ पे एक कर दिया नेम, अपना ही नेम लिख देता हूँ। मुझे हर नाम को अलग अलग रो में चाहिए, सेल में चाहिए। तो याद होगा मैंने मिड का फॉर्मूला बताया था।
हम्म।
अब मिड में हमने कर्ली ब्रैकेट में बोला था कि one comma two comma three comma four comma five six दे दीजिए, कॉमा वन कर दीजिए, तो अलग अलग हो जाता है, हो गया।
जी सर।
लेकिन प्रॉब्लम है कि ज़रूरी थोड़ी है सिक्स ही है, ज़्यादा भी तो हो सकता है।
हम्म।
मान लीजिए दस हुआ तो क्या होगा, तो यहाँ पे हम कॉलन का यूज करेंगे। क्या यूज, किसको यूज करेंगे? कॉलन।
कॉलम।
और कॉलन में किसी एक कॉलन को सिलेक्ट कर लेते हैं, एक रो को ऊपर, colon one by one and enter press कीजिए। अब यहाँ स्पेल आ रहा है ना, तो इसको एक लोकेशन लेके एफ टू प्रेस करके कंट्रोल शिफ्ट एंटर कर, हो गया।
हम्म।
एक संभावित दे दीजिए कि यहाँ पचास करेक्टर है, साठ करेक्टर या सौ करेक्टर, तो ऑटोमेटिकली वो अलग कर देगा। अब यहाँ पे मान लीजिए राज हमने लिखा तो राज के हिसाब से अलग कर दिया। आ, यहाँ पे मैंने राज कुमार करता हूँ, सेम, ठीक है।
हम्म।
तो कॉलन का यूज करते हैं। अब कॉलन के बाद एक आता है रो। रो का यूज भी हम कर सकते हैं, लेकिन रो का यूज कहाँ होता है, तो मुझे इसके लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल बनाना होगा। जैसे यहाँ पे नेम है और यहाँ पे सेल्स है। नेम को लिया और यहाँ सेल्स को लेते हैं। सॉरी, हैंड भी लगाना है ना,
हम्म।
हमने ले लिया। तो आप इसमें मैक्सिमम का फॉर्मूला लगाते हैं
हम्म।
क्या? मैक्सिमम का फॉर्मूला लगाते हैं ना, तो मैक्सिमम फॉर्मूला क्या करता है, मैक्स Number देता है।
हम्म। Max equal to. हम्म।
सॉरी, मैंने पूरा कॉलम सेलेक्ट कर लिया, माफ कीजिएगा। मैक्स का फॉर्मूला, तो ये आपका दे दिया नाइन्टी दे दिया।
हम्म।
देखिए मुझे यहाँ टॉप में चाहिए कि टॉप यहाँ पे top one, top two, top three, top four, top five चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, लार्ज का फॉर्मूला लगाते हैं। लार्ज फॉर्मूला, हमने data को सेलेक्ट कर लिया एंड नंबर को सेलेक्ट कर लिया।
हम्म।
तो मुझे अगर टॉप फाइव का टोटल यहाँ करना है तो मुझे एक एक सेल पे यहाँ लगा के फिर टोटल करना पड़ेगा ना।
हम्म।
तो हम डायरेक्ट यहाँ कर सकते हैं कि सम लार्ज, लार्ज में हम data को सेलेक्ट कर लिया, कॉमा कर्ली ब्रैकेट में हमने लिख दिया one comma two comma three comma four comma five, curly bracket को क्लोज किया एंड एंटर कर दिया। तो ये आप देखिए ये फॉर्मूला आपको दिख रहा है।
हम्म।
अभी मान लीजिए कि टॉप ट्वेंटी करना होता तो, या टॉप टू हंड्रेड करना होता तो, क्या?
रो रो को सिलेक्ट कर लेंगे।
तो यहाँ पे हम रो जो है जाएंगे और रो में एक से लेके हम कर देते हैं फाइव, फिर एंटर करते हैं। अब एक से फाइव ने कैसे वर्क किया, तो फॉर्मूला एबलेट में देखिए ये रो जो है ये एक से लेके फाइव तक टूट गया, रो जो है एक से लेके फाइव तक टूट गया, टूट गया ना, जैसे मैनुअली हमने लिखा था सेम उसी तरह से, और फिर लार्ज ने दे दिया। लेकिन प्रॉब्लम है कि मैं टॉप फाइव यहाँ लिखना चाहता हूँ, मैं ऊपर जो दूँ उससे कनेक्ट हो, तो यहाँ हमें इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखना पड़ेगा, फिर कॉन्केट करके फाइव को ऊपर से सिलेक्ट करना पड़ेगा। बट प्रॉब्लम है कि range formula, row formula text को नहीं लेता है। तो टेक्स्ट कैसे हो गया, क्योंकि इसने कॉन्केट यूज किया, इसे टेक्स्ट हो गया। तो हमारे पास इनडायरेक्ट का फॉर्मूला है जो कि इसको कन्वर्ट करेगा रेफरेंस में। आ गया, देखिए कैसे वर्क कर रहा है। सबसे पहले ई सेवेंटीन चला, फिर दोनों को कंबाइन किया, कंबाइन करने के बाद वन पॉइंट फाइव आया, लेकिन इसमें रेफरेंस में नहीं है, ये किस में है, टेक्स्ट में है। इनडायरेक्ट ने इसको रेफरेंस में कन्वर्ट किया और आपके सामने फिर और एक से पाँच तक टूटा और यहाँ पे टोटल आ गया। यहाँ पे अगर टेन करता हूँ तो टेन आ जाएगा, अगर ट्वेंटी करता हूँ तो ट्वेंटी, फाइव करता हूँ तो फाइव, टू करता हूँ तो टू। ओके, तो मयूर जी ये थी हमारी आज की एरे फॉर्मूला की क्लास।